हेलो एवरीवन, आज डेट है 25 दिसंबर 2020 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। देखो, सबसे पहले सभी को हैप्पी क्रिसमस। देखो, हमारी जो फर्स्ट न्यूज है वो यूके में जो नया स्ट्रेन मिला है, कोरोना कोरोना का नया स्ट्रेन मिला है, उसको लेकर के है। यूके से बहुत सारे पैसेंजर इंडिया में आए, उनकी जांच की गई और कुछ लोग पॉजिटिव मिले हैं। तो उनके जो सैंपल हैं वो national centre for disease control को भेजे गए हैं। अब हमारे लिए, हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टर्म, ये नाम इम्पोर्टेंट हो जाता है। देखो, जो ये national centre for disease control एक इंस्टीट्यूट है और ministry of health and family welfare के अंडर ये आता है। सबसे पहले जुलाई उन्नीस में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। किस लिए एस्टेब्लिश किया गया था? कम्युनिकेबल जो डिजीज़ है उनको कंट्रोल करने के लिए और उन डिजीज़ की एपिडेमियोलॉजी को रिसर्च करने के लिए इसको एस्टेब्लिश किया गया था जुलाई उन्नीस में। और ministry of health and family welfare के अंदर ये आता है। वर्तमान में प्रेजेंट डे में इसके आठ ब्रांच है पूरे ऑल इंडिया में, जिसमें अलवर, बेंगलुरु, त्रिवेंद्रम, कालीकट, कुनूर, जगदलपुर, राजमुंद्री, वाराणसी, इन जगहों पर इसकी आठ ब्रांचेज हैं और इसका जो मेन हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। जो हमारी नेक्स्ट न्यूज है वो है, देखो कर्नाटका से जो जंगल है वहाँ से जो हाथी है, वाइल्ड हाथी, वो निकल कर के आ रहे हैं और आंध्र प्रदेश फार्मर्स के लिए बहुत बड़ी परेशानी क्रिएट कर रहे हैं। आंध्र प्रदेश में जो एग्रीकल्चर है उसको वो नष्ट कर रहे हैं। तो ये मेन प्रॉब्लम बनती जा रही है आंध्र प्रदेश के जो फार्मर्स हैं उनके लिए। देखो, ह्यूमन्स घुसे जंगलों में और अब जो जंगली जीव हैं, वाइल्ड लाइफ है, वो निकल करके ह्यूमन्स के जीवन में एनक्रोच कर रही है। नेक्स्ट जो न्यूज है वो देखो, कर्नाटका में नागरहोल नेशनल पार्क है, उससे रिलेटेड है। वहां पर एक फॉरेस्ट वॉचर को हाथी ने मार दिया। तो ये नागरहोल नेशनल पार्क कहाँ है? ये है कर्नाटका में और ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक पार्ट भी है, ये भी हमें ध्यान होना चाहिए। नेक्स्ट जो न्यूज है वो केरला से है। केरला गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। कारण क्या है? केरला हाई कोर्ट ने बोला था कि सबरीमाला में जो भी टूरिस्ट आ रहे हैं, जो भी पिलग्रिम्स आ रहे हैं, उनकी संख्या को बढ़ाया जाए। तो केरला गवर्नमेंट ने बोला है कि देखो, यूके में नया स्ट्रेन मिल गया है कोरोना का और यहाँ पर भी पेंडेमिक जो है वो काफ़ी इंक्रीज होता जा रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट इस बात को रिव्यू करे और बोले कि कितने टूरिस्ट, कितने पिलग्रिम्स सबरीमाला में टेम्पल में आना चाहिए। देखो, ये जो सबरीमाला टेम्पल है वो लॉर्ड अयप्पा का है और यहाँ पर केस भी चला था कि यहाँ पर महिलाओं का प्रवेश निषेध था, जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप क्या नहीं कर सकते, मतलब सब इक्वल हैं, सबको फंडामेंटल राइट्स अवेलेबल हैं, तो आप उनको, महिलाओं को इस चीज़ से वंचित नहीं कर सकते। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है ओलंपिक टीम को लेकर के है, एक पार्लियामेंट्री पैनल बना था, उसने ये बात बोली है कि 2021 में जापान की राजधानी टोक्यो में जो ओलंपिक होने वाले हैं वहाँ पर जो हमारे खिलाड़ी जाएंगे, जो कोच जाएंगे और जो भी पर्सनल स्टाफ जाएगा उनको सबसे पहले वैक्सीनेशन दी जानी चाहिए। ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो देखो, वो है विश्व भारती यूनिवर्सिटी को लेकर के। विश्व भारती यूनिवर्सिटी कहाँ है? विश्व भारती यूनिवर्सिटी है पश्चिम बंगाल में। 1921 में जो रविंद्रनाथ टैगोर जिन जो नोबेल प्राइज से सम्मानित भी थे, उन्होंने विश्व भारती यूनिवर्सिटी को एस्टेब्लिश किया था। कहाँ किया था? पश्चिम बंगाल के वीरभूम जो जिला है उसके बोलपुर नामक जगह पर इसको एस्टेब्लिश किया गया था विश्व भारती यूनिवर्सिटी को। ये जो विश्व भारती यूनिवर्सिटी है 1921 में इसको एस्टेब्लिश किया गया, ये अपने सौवें साल में प्रवेश कर रही है और अपने सौवें साल को सेलिब्रेट करेगी। तो यहाँ पर हमारे जो पीएम हैं उन्होंने वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग की और यहाँ पर संबोधित किया लोगों को। पीएम ने बोला कि देखो ये जो विश्व भारती यूनिवर्सिटी है वो हमारे आत्मनिर्भर भारत जो हमने प्रोजेक्ट चलाया है उसके मतलब सिमिलर है कि उस समय भी सेल्फ रिलायंट को सोचते थे रविंद्रनाथ टैगोर जी। देखो जब भारत आज़ाद हुआ उससे पहले ये सिर्फ एक कॉलेज थी विश्व भारती यूनिवर्सिटी, लेकिन आज़ाद होने के बाद में 1951 में एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया था। इसके जो चांसलर हैं वो हमारे पीएम हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो डीडीसी, अभी जम्मू एंड कश्मीर में डीडीसी इलेक्शन हुए उनको लेकर के है। डीडीसी इलेक्शन में वहाँ की जो लोकल पार्टीज है उनको सपोर्ट मिला, लोगों ने उनके सपोर्ट में वोट किया है। तो देखो ये जो वहाँ की जो लोकल पार्टीज हैं उन्होंने गुपकार अलायंस बनाया था, ये इंपॉर्टेंट टर्म है और हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। 5 अगस्त 2019 को सेंट्रल गवर्नमेंट ने जम्मू एंड कश्मीर राज्य को दो यूटीज़ में बांट दिया। तो वहाँ की जो लोकल पार्टीज़ थी उन्होंने एक अलायंस किया, वहाँ की लोकल पार्टीज़ ने मिलकर कि हम जो आर्टिकल 370 और 35 ए जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिमूव किया है उसके लिए हम प्रोटेस्ट करेंगे, उनकी उसके लिए हम रेगुलर काम करेंगे। और उन सब ने मिलकर बना लिया 4 अगस्त 2019 को ही बना दिया गुपकार अलायंस। अब ये जो गुपकार डिक्लेरेशन है इसका सेकंड पार्ट बनाया गया है 22 अगस्त 2020 को। क्यों बनाया गया? यहाँ पर डीडीसी के यूटी में बांटने के बाद में पहली बार डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव हुए और ये जो छह पार्टी हैं, पहले ये पार्टी एक साथ मिली थी, अब छह पार्टियों ने मिलकर खुद का एक अलायंस बनाया जिसको बोला जाता है the people alliance for Gupkar declaration. और इन सब ने मिलकर के साथ में चुनाव लड़ा और 280 सीटों में से जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल की 280 सीटें थी उसमें से 110 सीटें इस अलायंस को मिली हैं और 12 से 13 डिस्ट्रिक्ट में ये अपना चेयरमैन बनाएंगी ये पार्टीज।
तो देखो वहाँ के जो गुपकार डिक्लेरेशन है, people alliance for Gupkar declaration, इसके जो हेड है ना वो फारूक अब्दुल्ला है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो हेड हैं फारूक अब्दुल्ला, वो इसके भी हेड हैं। अब उन्होंने बात बोली है कि यहाँ पर जो आप नेट की नेट की सुविधाएं जो पिछले साल से ही बंद कर रखी हैं वो दोबारा से चालू की जाएं। कम से कम फोर जी सर्विस हमारे सेंटर में, पूरे देश में तो फाइव जी सर्विस के लिए काम किया जा रहा है, लेकिन कम से कम जम्मू एंड कश्मीर में आप फोर जी को तो शुरुआत करवाइए। नेक्स्ट जो न्यूज है देखो वो है हमारा जो सागर इनिशिएटिव है। सागर इनिशिएटिव क्या है पहले तो हमें ये पता होना चाहिए। Security and growth for all in the region. 2015 में हमारी सरकार ने प्रोग्राम शुरू किया था कि इंडियन ओशन रीजन में जो हमारे पड़ोसी देश हैं, स्पेशल रूप से जो आइलैंड देश हैं, वहाँ पर अगर कोई परेशानी क्रिएट होती है तो इंडिया उनकी हेल्प करेगा। इंडिया ने जो अपनी नेबरहुड पॉलिसी को इंक्रीज करने का एक तरीका अपनाया है, उसमें ये मिशन भी एक सहायक के रूप में कार्य कर रहा है। तो सागर इनिशिएटिव को 2015 में शुरुआत की। अब इंडिया ने अपनी आईएनएस किल्टन के द्वारा, नेवी शिप है आईएनएस किल्टन, उसके द्वारा वियतनाम देश को सहायता भेजी है सागर थर्ड मिशन के तहत। अब वहां पर हमारा आईएनएस किल्टन गया है, उनकी हेल्प करने गया है। वियतनाम में फ्लड आई है तो वहां पर इंडिया ने कुछ नेसेसरी जो चीज़ें हैं वो वियतनाम में भेजी हैं। और वहां पर इंडिया नेवी और वियतनाम नेवी के बीच में एक एक्सरसाइज भी होगी जिसको बोला जाता है पासेक्स। पासेक्स एक्सरसाइज होगी, पैसेज एक्सरसाइज। तो अगर क्वेश्चन पैसेज एक्सरसाइज से रिलेटेड आता है तो हमें पता होना चाहिए कि इंडियन नेवी और वियतनाम नेवी के बीच में ये एक्सरसाइज हो रही है। नेक्स्ट जो न्यूज है वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से लेकर के है। देखो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बोला है कि जो भी नेशनल इम्पोर्टेंस के जो मॉन्यूमेंट्स हैं वहाँ पर अगर कोई फिल्म शूटिंग करना चाहता है तो फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर फिल्म शूटिंग की जा सकती है अगस्त 2021 तक। हम मतलब हमारा 2021 में जो स्वतंत्रता दिवस आएगा तब तक बिना किसी कॉस्ट के आप नेशनल इम्पोर्टेंस मॉन्यूमेंट्स के ऊपर फिल्म शूटिंग कर सकते हो। ये स्टेटमेंट दिया है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। अब हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या है। देखो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जब हमारा इंडिया क्या था, अंग्रेजों के अधीन था, तभी इसकी स्थापना कर दी गई थी 1861 में। और इसके जो पहले हेड बने थे उनका नाम है अलेक्जेंडर कनिंघम। ये जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है वो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आता है और इसका जो मेन काम है वो आर्कियोलॉजिकल रिसर्च करना है और जो हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं, जो कल्चरल मॉन्यूमेंट्स हैं, उनको कंजर्व करना और उनको प्रिजर्व करना, ये इसका काम है। और ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आता है। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है, हमें ध्यान रखना है।
तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। हमने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में देखा, सबरीमाला जो टेम्पल है केरला में उसके बारे में देखा, इसके अलावा जो हमने विश्व भारती यूनिवर्सिटी है उसके बारे में देखा कि वो कब एस्टेब्लिश हुई थी, गुपकार जो अलायंस बना था जे एंड के में उसके बारे में पता किया, national centre for disease control जो ministry of health and family welfare के अंडर आती है उसके बारे में पता किया। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.